WHO यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग हर साल 17.9 मिलियन यानी कि 1.8 करोड़ के आसपास लोग अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठते हैं जस्ट because of CVD यानी कि कार्डियोवैस्कुलर डिजीज, जिसमें अराउंड 85% ऑफ डेथ सिर्फ और सिर्फ हार्ट फेलियर या स्ट्रोक की वजह से होती है। और ये केसेस उन 75% ऑफ कंट्रीज में से आते हैं जहां पे लोगों की इनकम या तो कम है या फिर मिडिल में आती है। So let me introduce you to Agatsa SanketLife 2.0, a pocket size 12 lead ECG monitor, जिससे आप कभी भी कहीं भी विद इन 3 मिनट ECG की रिपोर्ट निकाल के अपने डॉक्टर से या फिर इसी के ऐप पर विद इन 10 मिनट में कार्डियोलॉजिस्ट से कंसल्ट कर सकते हो या रिव्यू ले सकते हो। और मैंने आपसे कहा कि आप अपने डॉक्टर के साथ भी कंसल्ट कर सकते हो। That means यहाँ पे पेपर या फिर डिजिटल फॉर्मेट में भी इन ECG reports को आप शेयर कर सकते हो। और यही नहीं, ये स्ट्रेस को तो मॉनिटर कर ही सकता है, plus 50 type of heart disease को भी ये डायग्नोज कर सकता है। और इसकी जो ECG है वो 98% एक्यूरेसी के साथ मिलती है, which is unbelievable. अब इसकी पोर्टेबिलिटी, एक्यूरेसी और फीचर्स सुनने के बाद आप कहोगे कि यार ये बहुत महंगा होगा, अपने बजट से तो बाहर है, तो नहीं है। ये आता है at the pricing of 2499, जो कि I think hospital visit करके एक ECG कराने से तो काफी कम है। और इसका जो लाइफ स्पैन है वो अनलिमिटेड है और ये आता है 1 ईयर की रिप्लेसमेंट वारंटी के साथ। अब इंटरेस्टिंग लग रहा है तो इसको अनबॉक्स करते हैं। तो Agatsa SanketLife 2.0 कुछ इस तरीके की पैकेजिंग में आता है। यहाँ पे कुछ इसके जो जनरल फीचर्स है वो मेंशन किए हुए हैं। यहाँ पे बताया हुआ है कि ब्लूटूथ, एंड्रॉइड, iOS किसी भी डिवाइस के साथ ये कंपेटेबल है। क्लाउड बैकअप और इनबिल्ट एल्गोरिथम है इसके अंदर। पीछे की तरफ यूज करने की कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन। तो ये डिवाइस संकेत लाइफ ऐप के साथ काम करती है और वहीं पे आपकी सारी रिपोर्ट्स जनरेट होंगी। सबसे ऊपर एक क्विक स्टार्ट गाइड जिसमें A to Z instruction दी हुई है कि किस तरीके से इसको अपनी ऐप के साथ पेयर करना है, फिर सिंगल लीड ECG कैसे लेनी है और किस तरीके से आप 12 लीड ECG ले सकते हो। तो ये सब मैं आपको बताने वाला हूं। इसके बाद अपना main device which looks like a car key, तो गाड़ी तो अपन नहीं ले पाए लेकिन गाड़ी की की जरूर ले ली है। तो ये काफी ज्यादा कॉम्पैक्ट है, डिजाइन इसका काफी ज्यादा प्रीमियम लग रहा है क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सॉफ्ट टच मटेरियल यूज किया गया है। एंड I must say कि जो बिल्ड क्वालिटी है काफी अच्छी है। यहाँ पे आपको लेफ्ट एंड राइट थंब के लिए जो ECG sensor है वो दिए हुए हैं और ये है साइड सेंसर 12 लीड ECG के लिए। यहाँ पे स्ट्रैप टाई करने का प्रोविजन है और रियर साइड पे आपको एक पावर की मिलती है जिसको सिंपली प्रेस करने पे डिवाइस टर्न ऑन हो जाता है और यहाँ पर आपको एक इंडिकेटर मिलता है। और इस इंडिकेटर की एक खास चीज है, जैसे ही आप सेंसर्स पे अपने थम्स रखते हो तो जो आपकी हार्ट बीट है वो इस LED के साथ या ये LED आपकी हार्ट बीट के साथ सिंक हो जाती है। क्यों हिला डाला ना। तो बॉक्स को साइड करता हूं। अब इसको संकेत लाइफ ऐप के साथ पेयर करना है जिसके बाद हम ECG ले पाएंगे। तो सिंपली ऐप स्टोर या प्ले स्टोर से संकेत लाइफ ऐप को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद जैसे ही आप इसको ओपन करोगे, अब आप अपने डिवाइस को कनेक्ट कैसे करोगे, तो बहुत ज्यादा सिंपल है।
इसको पावर ऑन करना है simply by pressing the rear key. उसके बाद जैसे ही ऐप आपको इंस्ट्रक्शन देगी कि जो दोनों थम्स है आपने अपने सेंसर्स पे रखने हैं, और जैसे ही आप थम्स को सेंसर पे रखोगे ये ऑटोमेटिकली आपकी ऐप के साथ पेयर हो जाएगा। एंड you can see कि ये पेयर हो चुका है। अब जो ऐप का इंटरफेस है वो काफी ज्यादा क्लीन एंड सिंपल है। सिंपली हमने ECG section में जाना है और यहाँ पे standard 12 lead ECG lead 1 to V6 जो कि इसकी हेल्प से होने वाला है, सेलेक्ट करेंगे एंड मेजर पे क्लिक करेंगे। अब सबसे पहली इंस्ट्रक्शन आती है कि दोनों थम्स को आप 15 सेकंड के लिए यहाँ पे रखो। तो स्टार्ट 15 सेकंड के लिए रखा एंड you can see कि जो ECG है वो स्टार्ट हो चुकी है। अब लीड 2 के लिए ये आपको इंस्ट्रक्शन देगा कि आपको यहाँ पे रखना है। अब यहाँ पे हम 12 लीड ECG ले रहे हैं जो कि 6 स्टेप्स में कंप्लीट हो जाती है। और इसके कंप्लीट होने के बाद एक चार्ट आपके सामने आता है जिसमें डिफरेंट डिफरेंट सिम्टम्स है। अगर आप उनमें से कुछ फील कर रहे हो जस्ट आप उस पर टैप कर सकते हो। अगर कुछ भी ऐसा फील नहीं हो रहा है तो आपने सिंपली स्किप कर देना है। और यहाँ पे ECG का जो रिजल्ट है वो अपने सामने है और इसको कंप्लीट करने में अराउंड 3 मिनट्स लगते हैं। अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो संकेत लाइफ ऐप पे ही आप कार्डियोलॉजिस्ट से कंसल्ट कर सकते हो, रिव्यू ले सकते हो अपनी रिपोर्ट का कि कुछ दिक्कत या कुछ ऐसा है या नहीं, या फिर आप पूरी की पूरी रिपोर्ट को डाउनलोड कर सकते हो उसको पेपर फॉर्मेट में या फिर PDF format में भी अपने डॉक्टर यानी कि जो आपका पर्सनल डॉक्टर है, पर्सनल डॉक्टर, उनके साथ आप इसको कंसल्ट कर सकते हो। अब आपके दिमाग में एक चीज डेफिनेटली क्लिक करेगी कि यार आपका कार्डियोलॉजिस्ट या आपका डॉक्टर क्यों मानेगा, तो ये जो डिवाइस है ये क्लिनिकली अप्रूव्ड है एंड आपके डॉक्टर भी इस डिवाइस के बारे में डेफिनेटली जानते होंगे, जिसकी वजह से जो रिपोर्ट आपके पास होगी वो डेफिनेटली ऑथेंटिक है। लेकिन अगर आप चाहते हो कि यार संकेत लाइफ ऐप में ऑप्शन है 10 मिनट के अंदर ही जब रिव्यू मिल जाता है तो कहीं और क्यों जाना, सिंपली आपने 175 रुपीज का एक प्लान लेना है और आपको यहाँ पे डॉक्टर यानी कि कार्डियोलॉजिस्ट आपको रिव्यू दे देंगे और इस रिव्यू के साथ आपको एक टेस्ट और फ्री मिल जाता है। वैसे तो ये डिवाइस जब आप परचेज करते हो इसमें आपको 50 फ्री टेस्ट्स मिलते हैं, लेकिन कार्डियोलॉजिस्ट रिव्यू के लिए यहाँ पे एक नॉमिनल अमाउंट 175 रुपीज का आपको पे करना होता है। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज की डेफिनेटली ये डिवाइस बैटरी पे रन करता होगा और कोई ना कोई लाइफ स्पैन उसका होगा ही, तो इसमें आपको 2032 कॉइन सेल मिलती है जिसका life span 1000 ECG brand claim करता है। अगर ये 800 भी चल जाती है तो बहुत ज्यादा है। और उसके बाद इस सेल को बहुत इजीली आप किसी भी वॉच रिपेयर शॉप पे जाकर रिप्लेस करा सकते हो। और मैक्सिमम बैटरी लाइफ स्पैन अगर आपको चाहिए तो जब यूज कर रहे हो तभी ऑन करो और यूज करने के बाद इसको ऑफ कर दो, सिंपल। अब आते हैं कंक्लूजन पे कि ये डिवाइस यूजफुल है या नहीं, तो डेफिनेटली यूजफुल है। एंड I must say अगर आपके घर में कोई हार्ट पेशेंट है या थोड़ी बहुत किसी को हार्ट की दिक्कत है तो ये डिवाइस आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि हम लोग कई बार खुद से अजम्पशन लगाते हैं कि यार चेस्ट पेन हो रहा है, शायद आज कुछ ज्यादा खा लिया, गैसेटिक अटैक है। एंड I wish कि वो गैसेटिक अटैक हो, लेकिन इसके साथ अगर वो कंफर्म हो जाए तो फिर लाइफ काफी इजी हो जाएगी। तो SanketLife 2.0 का जो परचेज लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया, और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब करना, एक लाइक they देना, बाकी कमेंट में बताना कि आपको क्या अच्छा लगा इस डिवाइस के बारे में या फिर मेरे बारे में। So see you in next video, till then good bye, take care, respect the tech.